नमस्कार दोस्तों, Fun With Spices में मैं शिवानी आप सबका स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ स्टफ्ड आलू की टिक्की। मेरे चैनल पे जो न्यू व्यूवर हैं वो प्लीज़ मेरा चैनल Subscribe कर दें और जो नोटिफिकेशन बेल का आइकन है उस पर भी क्लिक कर दें ताकि आपको न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। Stuffed aloo tikki बनाने के लिए हमने यहाँ पे एक कटोरी चने की दाल यूज़ की है। इसको मैंने दो घंटे तक भिगो के रख दिया है। अब हम एक कुकर में छः से सात आलू लेंगे। यहाँ पे मैंने लाल आलू यूज़ किए हैं। आप लाल या पहाड़ी आलू यूज़ करेंगे तभी हमारा जो टिक्की है वो अच्छी बनेगी और उनकी binding अच्छी होगी। अगर आप वाइट आलू यूज़ करते हो तो उसकी binding अच्छी नहीं होगी। जब तक आलू बॉयल होते हैं तब तक हम टिक्की की स्टफिंग तैयार करते हैं। उसके लिए हम एक पैन में दो से तीन चम्मच तेल लेंगे। सरसों का तेल मैंने यूज़ किया, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं। उसमें मैंने एक हरी मिर्च डाली। इसके साथ हम इसमें ऐड कर रहे हैं जीरा। इसमें हम जो दाल हमने भिगोने के लिए रखी थी वो ऐड करेंगे। इसको मिक्स करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। साथ में इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर, इसके साथ थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्च। टेस्ट के अकॉर्डिंग आप मसाले यूज़ करना। इसको सौटे कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको पकने के लिए रख देंगे बंद करके। हमारे आलू जो हैं वो बॉयल हो चुके हैं। हम इसको छील के इसका भरता बना लेंगे। मैंने बीच में कट करके आलू रखे थे जिससे आलू जल्दी बॉयल हो जाएं। अब हम इसको छील लेंगे और इसका भरता तैयार कर लेंगे। भरता रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ड्राई स्पाइसेस मसाले ऐड करेंगे। थोड़ा सा नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, धनिया पाउडर, रेड चिली फ्लेक्स, आप लाल मिर्ची यूज़ कर सकते हैं, थोड़ा सा धनिया हरा, इसको हम मिक्स कर लेंगे। हमारी जो दाल है वो भी पक चुकी है। इसको हम मिक्स करके देख लेते हैं कि हमारी दाल पक चुकी है, रेडी हो चुकी है या नहीं। इसको एक प्लेट में निकाल के दबा के देख लेंगे। जी, हमारी दाल पक चुकी है। इस दाल को हम ठंडा करने के लिए एक प्लेट में या किसी बड़े बर्तन में निकाल लेंगे। जब स्टफिंग ठंडी हो जाएगी तभी हम उसको टिक्की के अंदर भरेंगे। आप इसमें नींबू और आमचूर पाउडर भी मिक्स कर सकते हैं। अब हम एक प्लेट में थोड़ा सा अरारोट पाउडर डालेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो आप मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे अरारोट से क्या है कि हमारी जो टिक्की है वो क्रिस्पी बनेगी। अब हम क्या करेंगे, पोटैटो बॉल बनाएंगे एक छोटी सी।
थोड़ा सा पोर्शन लेके मैंने इसकी लोई बना ली गोल। अब इसमें हम स्टफिंग करेंगे अपनी दाल की। इस तरह से इसको कटोरी बना लेंगे पहले, ताकि इजीली इसमें स्टफ़ कर सकें हम। एक चम्मच दाल मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। आप जितनी हैंडल कर सकते हैं उतनी डालिएगा, फटनी नहीं चाहिए हमारी टिक्की। इसको प्रेस करके हम इसकी बॉल बना लेंगे इस तरह से। ये हमारी टिक्की बनके तैयार हो गई है। इसको हम एक प्लेट में रख लेंगे जिस पे हमने अरारोट फैलाया था, वो प्लेट में हम इसको रख लेंगे। अब मैं दूसरी तरीके से आपको बताती हूँ दूसरी तरीके से मैंने कैसे बनाई है। एक और पोर्शन लेंगे, हाथों से गोल कर लेंगे इसको। अब हम स्पून लेंगे, स्पून से इसको इस तरह से प्रेस करेंगे और इसको एक कटोरी की शेप देंगे। ये देखिए, इस तरह से आप शेप दे सकते हैं। अब हम इसके अंदर दाल पोर करेंगे, दाल भरेंगे। दाल को इस तरह से प्रेस करके हम इसको बंद करके टिक्की बना लेंगे। इसकी भी प्रेस करके इसको, ये देखिए इस तरह से हमारी टिक्की जो है वो बन चुकी है। इसको भी हम प्लेट में रख लेंगे। इस तरह से हम सभी टिक्कियाँ अपनी तैयार कर लेंगे। ये देखिए सभी टिक्की बना के हम प्लेट में रख लेंगे और उस पर थोड़ा सा अरारोट छिड़क देंगे। एक कटोरी दही लेंगे, उसमें मैंने दो चम्मच चीनी ऐड की है। इसको इस तरह से मिक्स करेंगे और रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। ये मैंने सर्विंग टाइम के लिए यूज़ करनी है, इसीलिए इसको बनाया है। अब हम एक तवा लेंगे, तवे को गरम करेंगे और उस पर घी या तेल आप कुछ भी अप्लाई कर सकते हो। अगर आप देसी घी यहाँ पे यूज़ करते हो तो टिक्की का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। जो हमने टिक्की बनाई थी उनको हम इसी तरह इस पर पकाएंगे। आप इसको अरारोट से कोट करके फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इस तरह से आज पका रही हूँ इनको। इसको हम बारी बारी से पलट पलट के सेक लेंगे। अब आप लोगों ने देखा है कि मैंने यहाँ पे अरारोट का इस्तेमाल बहुत कम किया है। जहाँ जिस जिस जगह पे हमारी टिक्की में अरारोट लगा है वहाँ से इसका कलर चेंज होगा और जो बाकी का कलर है वो थोड़ा सा ही चेंज होगा टिक्की का।
और हमारी जो टिक्की है वो फटी नहीं है, इसका ये रीज़न है कि मैंने यहाँ पे लाल आलू यूज़ किए हैं। आप लाल आलू या पहाड़ी आलू यूज़ करेंगे तो टिक्की है फटेगी नहीं, टूटेगी नहीं। ये देखिए, जहाँ जहाँ अरारोट लगा था वहाँ पे टिक्की का कलर गोल्डन हो गया है। इस तरह से हम अपनी टिक्की को पलट पलट के चारों तरफ से घी में पका लेंगे। और हमने एक साथ ही तवे पे इतना घी नहीं डालना है, थोड़ा सा बस ग्रीस करके टिक्की रख देनी है और उसके बाद थोड़ा थोड़ा चम्मच ऊपर से डाल के पकाना है। अगर आप एक साथ टिक्की में तेल डालते हो तो क्या होगा कि तेल आपके ऊपर आ सकता है जब हम टिक्की को पलटते हैं। हमारी टिक्की रेडी हो चुकी है, इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे और प्लेटिंग करेंगे इसकी। तब तक दूसरा बैच रख देती हूँ मैं पकने के लिए। ये देखिए, मैं तोड़ के दिखाती हूँ आपको टिक्की। हमारी स्टफिंग वाली टिक्की जो है वो रेडी हो चुकी है। बहुत ही यम्मी बनी है ये टिक्की, आप देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब हम इसकी प्लेटिंग करेंगे। मैं यहाँ पे रेड टोमेटो सॉस और green sauce, market based sauce है, वो यूज़ कर रही हूँ। आप घर पे भी बना सकते हैं। साथ में मैं यहाँ पे जो आलू भुजिया है वो यूज़ कर रही हूँ और जो हमने दही तैयार किया था वो मीठा दही। अब इसमें हम टिक्की रखेंगे जो हमने बनाई है। तो हमारी टिक्की बन चुकी है, प्लेटिंग भी हो चुकी है। आप लोग ज़रूर ट्राई करना ये रेसिपी घर पे, बहुत ही इजी एंड टेस्टी रेसिपी है। और ये जो सामग्री इसमें लगी है, जो हमारे इंग्रेडिएंट्स लगे हैं, वो इजीली घर पे अवेलेबल होते हैं, बेसिक इंग्रेडिएंट्स हैं। अब मैं आपको इसको एक और तरीके से सर्व करना सिखाती हूँ। टिक्की को हम तोड़ लेंगे, इस तरह से क्रश कर लेंगे और उस पर सॉस ऐड करेंगे। रेड सॉस, ग्रीन सॉस दोनों ऐड करके फिर उस पर हम दही ऐड करेंगे। में उसके ऊपर जो हमने भुजिया लिया था उसको डालेंगे।
तो हम अपनी जो स्टफ्ड और भरवा टिक्की है उसको इस स्टाइल से भी सर्व कर सकते हैं और इस स्टाइल से भी हम इसको सर्व कर सकते हैं। जैसे आपको अच्छा लगता है आप अपने अकॉर्डिंग ये जो टिक्की है उसको सर्व कर सकते हैं।
तो मेरी रेसिपी आप सबको कैसी लगी है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और सबने ट्राई ज़रूर करनी है। बाकी अभी तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, धन्यवाद।